Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अमरनाथ यात्रा के बारे में। दो हज़ार बाईस में अमरनाथ यात्रा कब से शुरू हो रही है, पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन आपने कैसे करना है, यात्रा की तैयारी के लिए किन बातों का ख्याल रखना है, क्या एज लिमिट है, कौन-कौन अमरनाथ यात्रा के लिए जा सकता है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय बाबा अमरनाथ। तो अमरनाथ श्राइन बोर्ड ने इस बार अमरनाथ यात्रा की तारीख तिथि घोषणा हो चुकी है, ऑलरेडी कर चुके हैं घोषणा। तो ये तीस जून से प्रारंभ हो रही है दोस्तों अब की बार, और ये ग्यारह अगस्त तक यात्रा चलने वाली है। तो यात्रा के लिए कुल तैंतालीस दिनों का समय है। इन दिनों आप अमरनाथ यात्रा कर सकते हैं। यात्रा की तिथि घोषित होने के बाद शहर के शिव भक्तों में उत्साह का माहौल है। शिव भक्त लंबे समय से यात्रा की तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे थे और दो साल बाद इस बार अमरनाथ यात्रा की उम्मीद जगी है, क्योंकि कोविड के कारण जो है जो हमारी जितनी भी धार्मिक यात्राएं हैं, चाहे अमरनाथ यात्रा हो या फिर अपना चारधाम यात्रा हो, सभी में जो है डिले हो रहा था या लोग कम थे या यात्रा नहीं हो पा रही थी। तो तिथि की घोषणा के साथ ही पंजीयन भी शीघ्र होने की उम्मीद है कि पंजीकरण भी अब शीघ्र ही हो जाएगा। तो दो वर्षों से बंद थी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कोरोना संक्रमण के कारण पिछले दो सालों से शिव भक्त यह यात्रा नहीं कर पाए थे। अमरनाथ यात्रा के लिए राजधानी सहित पूरे प्रदेश से बड़ी संख्या में हर साल दर्शनार्थी दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। तीन सौ सत्तर धारा हटने के बाद पहली बार यात्रा होगी ये। तो इस बार अमरनाथ यात्रा तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहली यात्रा है और वर्ष दो हज़ार उन्नीस में जो यात्रा थी हुई थी लास्ट टाइम, वो पैंतालीस दिन की यात्रा थी। लेकिन इस बीच धारा तीन सौ सत्तर हटाने की प्रक्रिया शुरू हो गई थी, तो ऐसे में यात्रा को बत्तीस दिनों में ही समाप्त कर दिया गया था। तो इसी के कारण यात्रा नहीं हो सकी थी पूरी पैंतालीस दिन। तो कश्मीर में तीन सौ सत्तर धारा हटने के बाद यह पहली यात्रा है। अमरनाथ यात्रा दो साल बाद तीस जून से प्रारंभ है। ग्यारह अप्रैल से जो है रजिस्ट्रेशन आपके शुरू हो जाएंगे। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो वीडियो आपको इस चैनल पर के माध्यम से मिल जाएगी ताकि आप इजीली रजिस्ट्रेशन कर सकें। रजिस्ट्रेशन आपके ऑनलाइन होते हैं और एक दिन में बीस हजार लोग तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा। उन्होंने श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड की इकतालीसवीं बैठक की अध्यक्षता की और बैठक के बाद मनोज सिन्हा ने बताया कि तैंतालीस दिन की पवित्र तीर्थ यात्रा तीस जून को शुरू होगी। यात्रा के दौरान सभी कोरोना प्रोटोकॉल का ध्यान रखा जाएगा। यात्रा परंपरागत से रक्षाबंधन के दिन खत्म होगी। तो यात्रा अनंतनाग जिले में पहलगाम ट्रैक और गांदरबल जिले के बालटाल से एक साथ शुरू होगी। हेलीकॉप्टर से यात्रा करने वाले यात्रियों को छोड़कर आम रास्ते से दस हजार की लिमिट होती है एक बार में। साथ ही इस बार बालटाल से डोमेल तक दो पॉइंट पिचहत्तर किलोमीटर जो लंबा रास्ता है उस पर मुफ्त बैटरी कार सेवा को भी शुरू किया गया है ताकि भक्तों को कोई भी दिक्कत ना आए।
हालांकि ये मैं आपको बता देती हूँ आपको कैसे करना है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे ग्यारह अप्रैल से, तब भी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी फॉर्म भरने की। तो मैं आपको यहाँ पर बस वेबसाइट आपको जाना है, ये लिंक है या लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अपनी रूट की डिटेल्स फिल करनी होती हैं। यहाँ पर सबसे पहले अपना रूट आप भरेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे, ठीक है, बालटाल से है डोमेल और पहलगाम ट्रैक से। तो इस तरीके से आप जो भी रूट से जा रहे हैं वो रूट की इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर फिल करेंगे। अपनी डेट को, किस डेट को जा रहे हैं वो यहाँ पर फिल करेंगे। यात्री का पूरा नाम, ठीक है, उसके बाद अपने हस्बैंड या फादर का नेम यहाँ पर आएगा। उसके बाद जेंडर, मेल, फीमेल, ट्रांसजेंडर, यहाँ पे date of birth, mobile number आपको यहाँ पर फिल करना है, preferably postpaid, emergency mobile number, email I D आप यहाँ पर डालेंगे, ठीक है, ओ टी पी या जो भी एडवाइजरी आनी है वो आपको आपकी ईमेल I D पर मिलेंगी और मोबाइल नंबर पर मिलेंगी, तो दोनों आप वही डालें जो आप फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं। उसके बाद आपको अपना स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, name of next of kin, relationship with kin, ठीक है, और ब्लड ग्रुप यहाँ पर डालना है और यात्री का एड्रेस डालना है। इसके बाद मेडिकल डिटेल्स आपको डालनी होती हैं, state, location, hospital, authority name, medical certificate आपको यहाँ पर अपलोड करना होता है, फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करना होता है, मेडिकल सर्टिफिकेट किस दिन इशू हुआ है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होता है, कैप्चा यहाँ पर डालेंगे, I agree पर क्लिक करेंगे और आप इसको क्या कर देंगे, सबमिट कर देंगे। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप अमरनाथ यात्रा के लिए पंजीकरण कर रही हैं तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है। सबसे पहले तो आपका भरा हुआ आवेदन पत्र चाहिए। दूसरा, ये एक ऐसी यात्रा है जहां पर आपको मेडिकल सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है, तो प्राधिकृत चिकित्सक चिकित्सा संस्थान द्वारा निर्धारित तिथि या उसके बाद जारी निर्धारित अनिवार्य स्वास्थ्य प्रमाण पत्र सी एच सी चाहिए। चार पासपोर्ट आकार के फोटो, तीन यात्रा परमिट के लिए और एक आवेदन पत्र के लिए आपका चाहिए होता है। अमरनाथ यात्रा की तैयारी कैसे करनी है? आप शारीरिक रूप से स्वस्थ होने चाहिए तो यात्रा के लिए स्वयं को तैयार करें। आप यात्रा में कम से कम एक महीने पहले सुबह या शाम की सैर करना शुरू कर दीजिए तो आपका स्वास्थ्य सही रहेगा। गहरी सांस लेने के व्यायाम और योग, विशेष रूप से प्राणायाम शुरू कर दीजिए ताकि शरीर की ऑक्सीजन दक्षता में सुधार आए। निर्जलीकरण और सरदर्द से निपटने के लिए दिन में लगभग पाँच लीटर तरल पदार्थ का सेवन कीजिए, क्योंकि वैसे भी अभी गर्मी है तो आप जो है डिहाइड्रेशन ना हो, हाइड्रेट रखिए अपनी पूरी बॉडी को। थकान कम हो और इसके लिए निम्न रक्त शर्करा को रोकने के लिए भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स लें। इस टाइम पर आप कोई डाइट वाइट पे ध्यान ना दें कि मुझे डाइट करनी है और आप कार्ब्स नहीं ले रहे हैं या कुछ इस तरीके का। जब ऊंची ऊंचाई की बीमारी के लक्षण दिखाई दें तो तुरंत कम ऊंचाई पर उतर आएं, क्योंकि कई लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है जब वो एकदम से ज़्यादा ऊंचाई पर जाते हैं। तो आप धीरे धीरे रेस्ट करते हुए जाएंगे कम ऊंचाई के कारण, तो आप आराम से यात्रा कर पाएंगे। यदि फिर भी आपको उच्च ऊंचाई की बीमारी या बेचैनी जैसे लक्षण हैं तो आप तुरंत जो भी निकटतम चिकित्सा सुविधा है वहां से संपर्क करें। अब बात करते हैं अमरनाथ यात्रा के लिए आयु सीमा क्या है। तो यात्रा के लिए पंजीकरण की अनुमति तेरह वर्ष से कम या फिर पचहत्तर वर्ष से अधिक आयु के किसी भी व्यक्ति या छह सप्ताह से अधिक गर्भवती किसी भी महिला के लिए नहीं है। तो अगर आप छह महीने से ज़्यादा छह सप्ताह से ज़्यादा गर्भवती हैं तो आपको ना जाने की सलाह दी जाती है, आप नहीं जा सकते हैं।
और तेरह वर्ष से अगर कम हैं तो भी आप अमरनाथ यात्रा के लिए नहीं जा सकते हैं और पिचहत्तर वर्ष से अधिक हैं तो ऐसे व्यक्ति भी अमरनाथ यात्रा के लिए नहीं जा सकते हैं। तो ये थे दोस्तों आप सभी लोग के लिए अमरनाथ यात्रा के बारे में संपूर्ण जानकारी। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम आप लोगों के जवाब जरूर देंगे। और ग्यारह अप्रैल को जैसे ही रजिस्ट्रेशन शुरू होगा उसकी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो फटाफट से चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। तो जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय बाबा अमरनाथ।